सब्सक्राइब कीजिए, इन्फराटेक यूट्यूब चैनल को बिलकुल फिरी और बेल आइकन दबाइए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू इन्फराटेक यूट्यूब चैनल इन्फराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए सुरू करते हैं इस वीडियो को लेट्स गेट स्टार्ड़ेड इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कंप्यूटर के ऐसे 7 शॉर्टकट्स के बारे में जिनको आपको जरूर जानना चाहिए तो उन शॉर्टकट्स में सबसे पहला है अल्ट प्लस टेब अल्ट और टेब दवाने पर जितने भी प्रोग्राम्स ओपिन होते हैं हमारे तो बिना माउस को छुए एक एक टेब को देख सकते हैं आप अल्ट प्लस टेब की हेल्प से आपको सभी टेब एक साथ दिख जाएंगे जिस टेब में जाना है उस पर उस पर फिलिक कर दें तो यह शॉटकट है एक पहला अल्ट प्लस टेब इसका यूज़ करके आप देख सकते हैं दूसरा शॉटकट है बिन्डो प्लस दी इन दोनों को एक साथ दवा कर आप कभी भी डारेक्ट डेक्स्टॉप पर पहुँच सकते हैं कितने भी टेब आपके उपिन हो बिन्डो प्लस दी प्रेस करने पर आप डारेक्ट होम यानि डेक्स्टॉप पर पहुँच जाएंगे तो इस टेप को भी आप यूज़ करके देख सकते हैं इस शॉटकट को थर्ड शॉटकट है Ctrl प्लस Home और Ctrl प्लस End इन दौना शॉटकट में किसी भी आप documents को open करते हैं या फिर किसी web page को open करते हैं तो Ctrl प्लस Home दिवाने पर ये start में आ जाएगा उस web page या उस document के start में और Ctrl प्लस End दौने पर उस web page या document के end पर पहुच जाएगा तो इन शॉटकट का भी आपको जानना जरूरी है इसको भी आप यूज़ करके देख सकते हैं फोर्थ शॉटकट है Shift प्लस Insert किसी भी copy हुए text को paste करने के लिए आप Ctrl भी यूज़ करते हैं लेकिन आप Shift प्लस Insert दवा कर भी copy हुए text को कहीं भी paste कर सकते हैं तो ये फोर्थ शॉटकट है Shift प्लस Insert इसके अलाबा 5th shortcut Ctrl प्लस Insert किसी भी text को copy करने के लिए हम generally Ctrl प्लस C का यूज़ करते हैं लेकिन आप इसकी जगा Ctrl प्लस Insert का भी यूज़ कर सकते हैं इससे भी text आपका copy हो जाएगा इसके लाबा next shortcut है Alt प्लस F4 Alt F4 आपके programs को close कर देता है और साथ ही shutdown में भी आप इसका use कर सकते हैं तो इस shortcut का भी आपको जानना जरूरी था ये काफी useful shortcuts होते हैं आप windows यूज़ करते हैं और last shortcut यानि 7th shortcut है Ctrl प्लस Y कई बार हमसे जल्ती हो जाती है ऐसे में हम Ctrl प्लस Z दबा कर undo करते हैं वैसे ही आप Ctrl प्लस Y से undo को redo भी कर सकते हैं तो ये कुछ important shortcuts थे ये सभी shortcuts only windows में ही work करेंगे Mac के लिए ये नहीं है ये windows OS के लिए हैं only तो इनका सभी का आप use कर सकते हैं अगर ये वीडियो आपके लिए helpful रहा तो जरूर इस वीडियो को शेर कीजिए और like कीजिए फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो समझ में आगया होगा अगर future में आप इसी टाप की होड़ टेक वीडियो दिखना चाहते हैं प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ और अगर आप कोई सुझार सेशन देना चाहते हैं या कोई सुचना चाहते हैं तो comment box में comment करना बिल्कुल ना भूलें और साथ के साथ चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलें तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो जरूर इस वीडियो को like कीजिए comment कीजिए और share कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें क्योंकि हम आपके लिए इसी टाइब की और इसके ज़्यादा इंट्रेस्टेड डेली वीडियो लेकर आते रहते हैं So thanks for watching this video, thanks